हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का फिजिक्स का चैप्टर सेवनटीन lens. जी हाँ, lens के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो lens क्या है तो आपको बता दें, सबसे पहले आप लोगों ने देखा होगा अपने आसपास इस तरीके की कुछ संरचना हमें दिखाई देती है। एक तो इस टाइप का दिखाई देगा आपको, और दूसरा आप लोगों ने देखा होगा तो एक दूसरा lens होता है, इस तरीके का lens होता है। सामान्य लोग हम लोग जानते हैं कि इन दोनों लेंसों के बारे में। इस lens को हम लोग बोलते हैं उत्तल lens. जी हाँ, क्या कहते हैं? उत्तल lens. और जो दूसरा आपको lens दिखाई दे रहा है वो कहलाता है अवतल lens. वास्तव में अगर आपसे पूछा जाए इन दोनों के अगर एक साथ परिभाषा देनी हो कि lens क्या है, तो आप सीधा सीधा बोल सकते हैं, बहुत सिंपल, कि lens क्या है। Lens एक ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली पृष्ठों से मिलकर बना होता है। Lens क्या होता है? Lens एक ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली पृष्ठों से बना होता है और दो गोली पृष्ठों के एक एक समतल पृष्ठ से घिरा रहता है। है इसको हम क्या बोलते हैं? Lens बोलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये एक lens आपके सामने बनाया गया है, उत्तल lens इसको हम बोलते हैं। इसके दो पृष्ठ मान लीजिए कैसे, ये इस तरीके से, एक पृष्ठ इसका ये कहलाएगा और दूसरा पृष्ठ इसका ये कहलाएगा। ये दो गोली पृष्ठों से बना हुआ है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इन, इन संरचनाओं को lens बोलते हैं। इसी प्रकार अवतल lens भी क्या है, दो गोली पृष्ठों से बना हुआ है। इसका एक पृष्ठ ये है और दूसरा पृष्ठ ये है। अब हमने समझ लिया कि lens क्या है। Lens एक ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली पृष्ठों से या एक गोली और एक समतल पृष्ठ से मिलकर बना होता है, lens कहलाता है। Lens कितने प्रकार के होते हैं? तो lens को मुख्य रूप से lens कहा गया दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक होता है उत्तल lens, नंबर दूसरा होता है अवतल lens. अब हम देखें कि उत्तल lens क्या है। उत्तल lens, जैसे कि आपको उत्तल lens का जो स्ट्रक्चर है इसमें दिखाई दे रहा होगा कि ऐसा lens जो क्या होता है, बीच में मोटा, यानी कि बीच में जो इस स्थान, ये स्थान आपको जो दिख रहा है ये कैसा है, मोटा है। तो बीच में मोटा तथा किनारों पर क्या होता है, पतला होता है। तो ऐसा lens जो बीच में मोटा तथा किनारों पर पतला होता है उत्तल lens कहलाता है। जी हाँ, क्या कहलाता है? उत्तल lens कहलाता है। लेकिन उत्तल lens को भी हमने तीन भागों में बांट दिया है। नंबर एक इसका हो जाता है उभयोत्तल lens. उभयोत्तल lens, उभयोत्तल lens का मतलब क्या होता है, इसका एक और नाम इसको दिया गया अथवा द्विउत्तल lens, उभयोत्तल lens अथवा द्विउत्तल lens. अब उभयोत्तल lens क्या है? उभयोत्तल lens का मतलब होता है ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ, जैसे कि हमने ये एक lens बनाया हुआ है जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हो, उत्तल हो। आपको दिख रहा है ये भी उत्तल पृष्ठ है और ये भी क्या है, उत्तल पृष्ठ है। तो इस lens को हम क्या बोलेंगे, उभयोत्तल lens. क्या बोलेंगे, उभयोत्तल lens. तो ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ कैसे होते हैं, दोनों पृष्ठ जिसके उत्तल होते हैं, उभयोत्तल lens कहलाता है। और इसका दूसरा प्रकार नंबर एक हो गया। नंबर दूसरा इसी का होता है अवतलोत्तल lens. अवतलोत्तल lens, तो अवतलोत्तल lens का मतलब क्या, अवतलोत्तल lens का मतलब होता है ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो, और दूसरा पृष्ठ क्या हो, उत्तल हो। इस तरीके बनाया जा सकता है हम्म, तो ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल। ये कौन सा पृष्ठ है? जी हाँ जी अवतल पृष्ठ है ये आपका। और ये कौन सा पृष्ठ है? तो ये आपका है यहाँ पर उत्तल पृष्ठ। कौन सा है? उत्तल। तो ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, एक पृष्ठ जिसका अवतल हो और दूसरा पृष्ठ क्या हो, उत्तल हो। इसी को आप इस तरीके से ही बना सकते हैं सेम। तो इसका ये पृष्ठ क्या है, उत्तल है, और ये पृष्ठ क्या है, अवतल है। इसलिए ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो, और दूसरा पृष्ठ क्या हो, उत्तल हो, वो आपका कहलाता है अवतल उत्तल lens. पहला क्या था, उभयोत्तल lens. तो ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ उत्तल हो उभयोत्तल lens कहलाता है या द्विउत्तल lens कहलाता है। तथा ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ अवतल हो और एक पृष्ठ कैसा हो, उत्तल हो, वो अवतल उत्तल lens कहलाता है। इसी का तीसरा प्रकार है, हाँ जी हाँ, इसका तीसरा प्रकार है समतल उत्तल lens. जैसे कि आपको समतल उत्तल lens, आपको नाम से इसमें समझ में आ रहा होगा कि ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, समतल हो, है तो ये आपका क्या उत्तल lens ही है। तो ऐसा सम, ऐसा उत्तल lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, समतल हो, और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, दूसरा पृष्ठ इसका उत्तल हो। जी हाँ, ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ समतल हो और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, उत्तल हो, उसे हम बोलते हैं समतल उत्तल lens. जी हाँ, क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं समतल उत्तल lens. तो इस तरीके से आपने समझ लिया है कि lens क्या है। Lens ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली पृष्ठों या एक गोली और एक समतल पृष्ठ से मिलकर बना होता है। क्या कहलाता है? Lens कहलाता है। Lens कितने प्रकार का है? तो दो प्रकार का है मुख्य रूप से, उत्तल lens और अवतल lens. उत्तल lens क्या है? वह lens जो बीच में मोटा होता है और किनारों पर क्या होता है, पतला होता है, वो क्या कहलाता है? उत्तल lens कहलाता है। इसी प्रकार अवतल lens क्या है? तो अवतल lens ऐसा lens जो बीच में पतला तथा किनारों पर कैसा होता है, मोटा होता है, वो अवतल lens कहलाता है। अब उत्तल lens के बारे में हम लोग देखें तो उत्तल lens, जी हाँ, उत्तल lens भी कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का, उभयोत्तल lens अथवा द्विउत्तल lens. ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हों, उत्तल हो, उभयोत्तल lens या द्विउत्तल lens कहलाता है। अवतल उत्तल lens ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ अवतल और दूसरा पृष्ठ क्या हो, उत्तल हो, एक पृष्ठ अवतल और दूसरा पृष्ठ उत्तल हो, अवतल उत्तल lens कहलाता है। समतल उत्तल lens ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ समतल और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, उत्तल हो, समतल उत्तल lens कहलाता है। जी हाँ, इसके बारे में हम इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं lens का दूसरा प्रकार। यहाँ से हम लोग देखेंगे नंबर दूसरा प्रकार होता है अवतल lens. जी हाँ, आपने इसको पढ़ा होगा अवतल lens, और अवतल lens को हम अंग्रेजी में बोलते हैं कनकेव lens. कनकेव lens, जी हाँ, कनकेव lens या अवतल lens. अवतल lens क्या है? अवतल lens को हम लोग यहाँ यहाँ समझ सकते हैं डायग्राम से कि ऐसा lens जो बीच में क्या होता है, पतला होता है। जी हाँ, बीच में कैसा होता है, पतला होता है, और किनारों पर क्या होता है, मोटा होता है। ये lens कहलाता है अवतल lens. जी हाँ, क्या कहलाता है ये? ये कहलाता है आपका अवतल lens. तो ऐसा lens जो क्या होता है, बीच में पतला होता है, किनारों पर मोटा होता है, अवतल lens कहलाता है। जिस तरीके से उत्तल lens को तीन भागों में बांटा गया, वैसे ही अवतल lens को भी तीन प्रकार में बांटा गया। नंबर एक होता है इसका उभयावतल lens, उभयावतल, उभयावतल या इसी को हम कह सकते हैं द्वि अवतल lens, उभयावतल या द्वि अवतल lens. जी हाँ, तो द्वि अवतल lens का मतलब क्या है? ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हों, जिसके दोनों पृष्ठ अवतल होते हैं। जी हाँ, ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ, आपको दिख रहा है इसका ये पृष्ठ भी आपको इसको कैसा दिख रहा है, अवतल दिख रहा है, और ये वाला पृष्ठ भी कैसा दिख रहा है, अवतल दिख रहा है। तो ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हों, ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हों, जिसके दोनों पृष्ठ अवतल होते हैं, उभयावतल या द्वि अवतल lens कहलाता है। इसका दूसरा हम लोग पढ़ेंगे, दूसरा प्रकार होता है इसका उत्तलावतल lens, उत्तलावतल lens. जी हाँ, उत्तलावतल lens क्या है? तो ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, उत्तल हो, सॉरी एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो, और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, उत्तल हो। इसको इस तरीके से ही बना सकते हैं। तो ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ अवतल हो, दूसरा पृष्ठ उत्तल हो, एक पृष्ठ अवतल है, अवतल दिया गया ये, दूसरा पृष्ठ कैसा है, उत्तल है। तो ऐसा अवतल lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो तथा दूसरा पृष्ठ उत्तल हो, अवतल उत्तलावतल lens कहलाता है। इसके बाद इसका तीसरा प्रकार है समतलावतल lens. जी हाँ, क्या है इसका समतलावतल, तीसरा इसका प्रकार है समतलावतल lens. जी हाँ, ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, समतल हो, और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, जिसका जिसका दूसरा पृष्ठ हो, इस तरीके से एक ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, समतल हो और दूसरा पृष्ठ अवतल हो, वो समतल अवतल lens कहलाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने पढ़ लिया है कि किस तरीके से उत्तल lens और अवतल lens को हम लोग समझ सकते हैं। जी हाँ, केवल आप समझ लीजिए सीधा सीधा lens क्या है। एक बार फिर रिवाइज करते हैं। Lens, तो lens ऐसा पारदर्शी माध्यम है जो दो गोली पृष्ठों, एक सम, दो गोली पृष्ठों या एक समतल और एक गोली पृष्ठ मिलकर बना होता है, lens कहलाता है। Lens कितने प्रकार का होता है? जी हाँ, दो प्रकार का होता है, उत्तल lens और अवतल lens. उत्तल lens क्या है? उत्तल lens वह lens होता है जो बीच में मोटा और किनारों पर पतला होता है, क्या कहलाता है? उत्तल lens कहलाता है। अवतल lens ऐसा lens जो बीच में पतला तथा किनारों पर मोटा होता है, अवतल lens कहलाता है। उत्तल lens को तीन प्रकार होते हैं, उभयोत्तल lens या द्विउत्तल lens. तो ऐसा lens जिसके दोनों पृष्ठ उत्तल हों, उभयोत्तल lens कहलाता है। अवतल उत्तल lens जिसका एक पृष्ठ अवतल हो और एक पृष्ठ कैसा उत्तल हो, अवतल उत्तल lens कहलाता है। समतल उत्तल lens ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ समतल और एक पृष्ठ उत्तल हो, समतल उत्तल lens कहलाता है। इसी प्रकार अवतल lens जिसको कनकेव lens कहते हैं, तो उभयोत्तल lens इसका पहला प्रकार होता है उभयोत्तल या द्विउत्तल lens. तो ऐसा lens जो बीच में पतला तथा किनारों पर कैसा होता है, मोटा होता है, ये तो अवतल lens कहलाता है। लेकिन इसका उभयावतल lens का मतलब जिसके दोनों पृष्ठ अवतल हों वो उभयावतल lens कहलाता है। उत्तल अवतल lens ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो और दूसरा पृष्ठ उत्तल हो, उत्तलावतल lens कहलाता है। समतलावतल lens ऐसा lens जिसका एक पृष्ठ समतल और दूसरा पृष्ठ कैसा हो, अवतल हो, समतलावतल lens कहलाता है। Thank you friends, इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं lens क्या है और कितने प्रकार के होते हैं। Thank you.